सेकेंड ईयर के विद्यार्थियों के लिए आज हम जो विषय लेके आए हैं वो है मुग़ल बादशाह अकबर। मुग़ल बादशाह अकबर जो हुमायूं का बेटा था और जिसका भारत में शासनकाल 1556 से 1605 ईस्वी तक रहा। आज हम चर्चा करेंगे कि अकबर ने अपने साम्राज्य का विस्तार किस तरह से किया। लेकिन ये चर्चा करने से पहले हम अकबर के प्रारंभिक जीवन के बारे में थोड़ी सी जानकारी कर लें। तो देखिए, अकबर का जन्म अमरकोट के राजा वीर साल के महल में 15 अक्टूबर 1542 को हुआ था। उसके पिता हुमायूं और माता हमीदा बानो बेगम थी। मार्च 1546 ईस्वी में अकबर का खतना किया गया और उसका नाम जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर रखा गया। पंद्रह सौ इक्यावन ईस्वी में अकबर को गजनी का सूबेदार बनाया गया। 22 जून 1555 ईस्वी में अकबर को युवराज घोषित कर दिया गया और दिल्ली विजय के बाद अकबर को लाहौर का गवर्नर नियुक्त किया गया और बैराम खां को उसका संरक्षक। इस समय अकबर की आयु लगभग तेरह वर्ष की थी। जब हुमायूं की मृत्यु हुई, उस समय अकबर कालानौर नामक स्थान पर था। वहीं हुमायूं की मृत्यु के समाचार मिलने पर संरक्षक बैराम खां ने बड़ी जल्दी से ही ईंटों का सिंहासन खड़ा करवाकर 14 फरवरी पंद्रह ईस्वी को अकबर को मुगल सम्राट घोषित कर दिया। इस समय अकबर की आयु चौदह वर्ष भी पूरी नहीं थी। अकबर को अपने पिता से जो उत्तराधिकार में जो ताज मिला, उसे हम कांटों का ताज कह सकते हैं, क्योंकि हमने पिछले वीडियो में देख लिया था कि हुमायूं कितनी कठिनाइयों से गुजर रहा था और किस तरह से उसने फिर से अपने राज्य को प्राप्त किया और किस तरह से वो ज़िंदगी भर लड़खड़ाता रहा और लड़खड़ाता हुआ ही मृत्यु को प्राप्त हो गया। तो जो राज्य हुमायूं ने अकबर के लिए छोड़ा था, वो काफ़ी बिखरा हुआ सा था। अकबर को जो ताज प्राप्त हुआ, वो कांटों का ताज था। राज्यारोहण के समय अकबर पंजाब के कुछ भाग का नाम मात्र का ही शासक था।
अब देखिए, अकबर का जो ताज था वो कांटों का ताज किस तरह से था। तो देखिए कि जिस पंजाब के सिर्फ कुछ भाग पर इस समय अकबर का शासन था, क्योंकि सिकंदर सुर पंजाब में अभी भी मौजूद था। हुमायूं की मृत्यु के बाद अफगान शासक आदिल शाह सुर के योग्य वजीर और सेनापति हेमू ने दिल्ली और आगरे पर अपना अधिकार कर लिया था। काबुल का क्षेत्र उसके सौतेले भाई मिर्जा हकीम के आधिपत्य में स्वतंत्र हो गया था। ग्वालियर, मालवा, बिहार, बंगाल, गुजरात आदि विभिन्न प्रदेशों में अफगान स्वतंत्र हो गए थे और उत्तर भारत का अधिकांश भाग उत्तर भारत का अधिकांश भाग विद्रोही अफगान सरदारों के हाथों में था। सूरवंश के सिकंदर सिकंदर शाह सुर, इब्राहिम सुर और मोहम्मद आदिल शाह सुर अभी तक जीवित थे और विभिन्न प्रदेशों पर अधिकार किए हुए थे और दिल्ली के सुल्तान बनने के लिए लालायित थे। आर्थिक दृष्टि से अकबर की स्थिति बहुत कमज़ोर थी। दिल्ली और उसके आसपास के प्रदेशों में भयंकर अकाल था और हुमायूं ने खजाना खाली छोड़ा था। कुल मिलाकर पंजाब के थोड़े से हिस्से के अलावा अकबर के अधिकार में कुछ नहीं था और उसकी दशा बड़ी संकटपूर्ण थी। ऐसी स्थिति में अकबर ने बड़े साहस के साथ संपूर्ण स्थिति का सामना करने का निश्चय किया और इस कार्य में उसके संरक्षक बहराम खां ने उसकी हर संभव सहायता की। अकबर ने अपने राज्यारोहण के बाद संरक्षक बहराम खां को खां ने खाना की उपाधि से विभूषित कर अपना वकील ए सल्तनत यानी वज़ीर नियुक्त किया। अकबर की प्रारंभिक कठिनाइयों का समाधान करते हुए भारत में मुगल साम्राज्य की सुरक्षा करने का श्रेय बैरम खां को है और इसीलिए 1556 से 1560 का समय बैरम खां का समय माना जाता है, क्योंकि इस समय अकबर की आयु बहुत कम थी और वास्तविक रूप से इस समय साम्राज्य का विस्तार बैरम खां के माध्यम से किया गया। तो अब देखिए आगे, बैरम खां के संरक्षण में ही अकबर ने अपना साम्राज्य विस्तार प्रारंभ किया।
जब हुमायूं की मृत्यु हुई तो हुमायूं की मृत्यु का समाचार सुनकर आदिल शाह ने चुनार से अपने प्रधानमंत्री हेमू को मुगलों को हिंदुस्तान से बाहर निकालने के लिए आगरा की ओर भेजा। आगरा का मुगल सूबेदार इस्कंद खां उज़्बेक हेमू की शक्तिशाली सेना से डर गया और बिना सामना किए ही दिल्ली की ओर भाग गया। हेमू ने आगरा पर अधिकार कर लिया और अब वह दिल्ली की ओर बढ़ा। दिल्ली के गवर्नर तारदी बेग खां ने 7 अक्टूबर पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी को तुगलकाबाद में हेमू का सामना किया, परंतु उसकी हार हुई और वह स्कंद खां के साथ सरहिंद की ओर भाग गया। इस समय मुगलों की स्थिति बहुत ही दुर्बल थी। दिल्ली और आगरा के पतन के समाचार सुनकर अनेक सरदारों ने अकबर को सलाह दी कि काबुल की ओर कूच कर दिया जाए, किंतु बैरम खां ने इसे अस्वीकार करते हुए अस्वीकार करते हुए दिल्ली को पुनः प्राप्त करने का निश्चय किया और अकबर ने इसमें सहमति प्रकट की। यानी कि यहाँ से अकबर का साम्राज्य विस्तार शुरू होता है, जिसमें उसको सबसे पहले सामना करना पड़ा अफगानों का। अफगान का अफगानों के प्रधानमंत्री हेमू से उसकी प्रथम लड़ाई हुई और यह लड़ाई पानीपत के द्वितीय युद्ध के नाम से जानी जाती है। तो देखिए, दिल्ली को पुनः प्राप्त करने का इन्होंने निश्चय किया और अकबर ने इसमें सहमति प्रकट की। पंजाब की सुरक्षा का प्रबंध करके मुगल सेना ने दिल्ली की ओर बढ़ना आरंभ किया। सरहिंद के निकट तारदी बेग खां, स्कंद खां उज़्बेक और भगोड़ों को सबक देने, मुगल सेना के आत्मबल को बढ़ाने तथा अपना प्रतिद्वंदी बनने की संभावना को समाप्त करने की दृष्टि से बैरम खां ने तारदी बेग खां को तलवार के घाट उतार दिया और सेना को दिल्ली की ओर कूच करने का आदेश दिया। पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी को दोनों सेनाओं के मध्य युद्ध आरंभ किया हो गया, अफगान सेना और मुगल सेना। हेमू और उसकी सेना ने तोपखाने के अभाव में बड़ी वीरता से युद्ध किया, लेकिन अचानक शत्रु की ओर से एक तीर आया और हेमू के आंख में लगा, जिससे वह बेहोश होकर गिर गया। सेना ने समझा कि हेमू मारा गया और सेना में अफरा तफरी मच गई।
और उनमें घबराहट हो गई। लेकिन अकबर ने, अकबर की सेना ने हेमू को पकड़ लिया। शाहकुली मरहम नामक मुगल अधिकारी ने हेमू को पकड़ा और अकबर के सामने पेश किया। अकबर ने अपनी तलवार उसकी गर्दन से छुई और बैरम खान ने उसका सिर काट दिया। इस प्रकार भाग्य से एक बार फिर पानीपत के युद्ध ने मुगलों के पक्ष में फैसला दिया। हेमू की हार का मुख्य कारण उसके तोपखाने का पहले ही मुगलों के हाथों में चला जाना था और युद्ध के अवसर पर हेमू की आँख में तीर लग जाना। पानीपत के द्वितीय युद्ध के परिणाम भी पानीपत के प्रथम युद्ध की भांति महत्वपूर्ण हुए। इस युद्ध के बाद मुगलों की स्थिति भारत में सुदृढ़ हो गई और मुगल वंश अठारह सौ सत्तावन ईस्वी तक भारत में जमा रहा। हिंदुस्तान की सत्ता पर अफगानों का अधिकार सदैव के लिए समाप्त हो गया। विजयी सेना ने 6 नवंबर पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी को दिल्ली में प्रवेश किया। पंद्रह सौ सत्तावन ईस्वी में मुगलों के सामने सिकंदर सुर की सेना ने आत्मसमर्पण कर दिया। दिल्ली सिंहासन पर दूसरा सुर प्रतिद्वंदी मोहम्मद आदिल शाह बंगाल के गवर्नर से मुंगेर नामक स्थान पर लड़ते हुए मारा गया। इब्राहिम सुर को खान ए जमान ने जौनपुर से भगा दिया और वह उड़ीसा की ओर भाग गया, जहाँ उसकी मृत्यु हो गई। इस प्रकार पानीपत की विजय के पश्चात दो वर्ष के अंदर ही दिल्ली के सिंहासन पर दावा करने वाले सभी सूरवंश के उत्तराधिकारी समाप्त कर दिए गए और मुगल सत्ता को उनकी ओर से अब कोई भय नहीं रहा। अगला, इसके बाद हम देखेंगे कि बैरम खां के संरक्षण में अकबर ने पानीपत का प्रथम युद्ध लड़ा। उसके बाद अकबर कुछ समय तक अपनी दाय के संरक्षण में भी रहा और ये समय था 1560 से पंद्रह और इस समय को पर्दा शासन और पेटीकोट सरकार के नाम से भी जाना जाता है। पर्दा शासन अथवा पेटीकोट शासन इसलिए कहा गया है क्योंकि इस समय अकबर ने महाम अनगा और महाम अनगा के संरक्षण में रहा और उनके प्रभाव से ही कार्य किया। अकबर ने माहम अनगा और शहाबुद्दीन को संयुक्त प्रधानमंत्री बनाया। महाम अनगा प्रशासन में अपनी प्रभुता बनाए रखना चाहती थी, इसलिए पहले शहाबुद्दीन बाद में बहादुर खां को हटाकर उसके स्थान पर 10 सितंबर 1560 ईस्वी में मुनीम खां की नियुक्ति करवाई। इस प्रकार अकबर पर महाम अनगा और उसके पुत्र आदम खां का प्रभाव स्थापित हो गया, लेकिन यह प्रभाव सिर्फ़ दो साल तक ही रहा।
इसके बाद अकबर ने अपनी धाय से छुटकारा पाने के लिए मुनिम खां की जगह नवंबर पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी में शमशुद्दीन मोहम्मद अतगा को, अतगा खां को अपना प्रधानमंत्री नियुक्त कर साम्राज्य का राजनीतिक, सैनिक, आर्थिक प्रबंध उसके सुपुर्द कर दिया और उसी की सलाह से आदम खां को मालवा से वापस बुला लिया गया। बाद में उसकी हत्या कर दी गई। अब देखिए, पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी में पंद्रह सौ बासठ के बाद अकबर ने स्वतंत्र रूप से निर्णय लेना प्रारंभ किया, लेकिन उससे पहले जब वो महाम अनगा के प्रभाव में था तो उसने कई विजय अभियान भी किए और इन विजय अभियानों में जो प्रमुख थे वह है मालवा विजय, जो पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी में हुई थी। इस समय मालवा का शासक बाज बहादुर था, जो अपनी प्रेयसी और पत्नी रूपमती के साथ सदैव संगीत और नृत्य में लगा रहता था। इसी को हराकर मुगल सेना ने मालवा विजय की थी। इसके बाद जौनपुर में विद्रोह को दबाया गया और चुनार पर अधिकार कर लिया। ये घटना थी पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी की, जिसमें मोहम्मद आदिल शाह सूर के बेटे शेर खां को हराकर जौनपुर पर कब्जा किया गया था। इसके बाद पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में मुगल सेना ने मेड़ता पर अधिकार कर लिया। इस समय मेड़ता मेड़ता का शासक जयमल था। पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में मुगल सेना ने गोंडवाना की विजय की। यह विजय इसलिए प्रसिद्ध है कि इस समय गोंडवाना में रानी दुर्गावती अपने पुत्र वीर नारायण की संरक्षिका थी और उसी ने सब, उसी ने ही मुगलों की सेना का सामना किया था, लेकिन रानी हार गई और उसने अपनी इज्जत को बचाए रखने के लिए अपने आप को मार डाला। उसके बाद मुगल सेना ने चौरागढ़ पर आक्रमण कर वहाँ दुर्गावती के पुत्र वीर नारायण को हराकर चौरागढ़ को भी जीत लिया। इसके बाद पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी में चित्तौड़ अभियान करके चित्तौड़ को भी जीत लिया गया।
पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में मुगल सेना ने रणथंभौर को जीता। इस समय रणथंभौर बूंदी के हाड़ा राजपूत सुरजन राव के अधिकार में था, जो मेवाड़ के अधीनस्थ था। सुरजन राव ने चित्तौड़ की स्थिति देखकर अपने दोनों पुत्र दूदा और भोज को बेचकर अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली। इसके बाद पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में अकबर ने कालिंजर की विजय की। इस समय यहाँ का दुर्ग रीवा के राजा रामचंद्र के अधिकार में था। रामचंद्र ने चित्तौड़ और रणथंभौर के पतन से वह परिचित था और उसने बिना दृढ़ता से प्रतिरोध किए आत्मसमर्पण कर दिया। इसके बाद अकबर ने 1570 ईस्वी में मारवाड़, बीकानेर तथा जैसलमेर पर अधिकार किया। नवंबर 1570 में अकबर नागौर की यात्रा पर गया। यहाँ जोधपुर का राजा चंद्रसेन अकबर की सेवा में उपस्थित हुआ। बीकानेर का शासक कल्याणमल भी अपने पुत्र राय सिंह के साथ नागौर आया और अकबर की अधीनता स्वीकार की। इसी का अनुसरण जैसलमेर के शासक हर राय ने भी किया। अकबर ने बीकानेर और जैसलमेर के राजघरानों से वैवाहिक संबंध भी स्थापित किए। इस प्रकार 1570 ईस्वी तक मेवाड़ को छोड़कर बाकी पूरा राजस्थान अकबर की अधीनता में आ गया। इसके बाद अकबर ने गुजरात अभियान किया पंद्रह सौ बहत्तर तिहत्तर और गुजरात विजय की। गुजरात विजय के बाद अकबर ने पंद्रह सौ चौहत्तर और छिहत्तर के बीच बिहार और बंगाल को विजय किया। पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी में, पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी में जो सूरवंश सुलेमान किरानी सुलेमान किरानी ने सूरवंश के पतन के बाद अपने को बिहार का स्वतंत्र शासक घोषित कर दिया था। उसने बंगाल को भी जीतकर आसाम की सीमा तक अपने राज्य का विस्तार कर लिया था, लेकिन पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी में उसने अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली। पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में उसकी मृत्यु के बाद उसके जवान पुत्र दाऊद खान ने न केवल अपनी स्वतंत्रता की घोषणा की, बल्कि मुगल क्षेत्र जमानिया पर आक्रमण कर अकबर को नाराज़ भी कर दिया। अतः पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में अकबर ने उस पर आक्रमण कर उसे बिहार से भगा दिया और प्रांत को अपने साम्राज्य में मिला लिया। इसके बाद अकबर ने मेवाड़ विजय के लिए प्रयास किए। मेवाड़ की राजधानी चित्तौड़ पर वो पहले ही फरवरी पंद्रह सौ अड़सठ में अधिकार कर चुके थे।
लेकिन इसके बाद भी एक बहुत बड़ा भाग अभी तक राणा उदय सिंह के अधिकार में था। पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में राणा उदय सिंह की मृत्यु हो गई। तब उसका पराक्रमी एवं प्रतापी पुत्र राणा प्रताप मेवाड़ का शासक बना। इस समय तक राजस्थान के अधिकांश राजा अकबर की अधीनता स्वीकार कर चुके थे, परंतु राणा प्रताप ने अपने राज्य को स्वतंत्र रखने का तय कर अकबर से संघर्ष करने का निश्चय किया। अकबर ने प्रारंभ में मानसिंह, राजा भगवंत दास, राजा टोडरमल को भेजकर राणा प्रताप को उसकी अधीनता स्वीकार करने हेतु शांतिपूर्ण प्रयत्न किए, परंतु राणा ने अधीनता मानने से स्पष्ट इनकार कर दिया। तब अप्रैल पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में अकबर ने आमेर के कुंवर मानसिंह तथा आसफ खां की अध्यक्षता में एक शक्तिशाली सेना मेवाड़ के शेष भाग को जीतने के लिए भेज दी। राणा प्रताप तो इस संभावित आक्रमण के लिए पहले से ही तैयार था। अतः 21 जून पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी को हल्दी घाटी में दोनों सेनाओं के बीच युद्ध शुरू हुआ। राणा प्रताप का आक्रमण इतना ज़बरदस्त था कि मुगल सेना का अगला और बायां भाग तितर बितर हो गया और दाहिना और बीच का दस्ता संकट में पड़ गया। राणा की सेना बहुत छोटी थी, इसलिए वह अपनी इस प्रारंभिक सफलता का लाभ न उठा सकी। अब राणा ने शत्रु के मध्य की सेना तथा बाएँ अंग की सेना को हराने के लिए हाथियों द्वारा हमला किया। दोनों पक्ष अब सीधे आमने सामने भिड़ गए। मुगल भागने लगे, लेकिन इसी समय यह अफवाह फैल गई कि बादशाह स्वयं मैदान में आ रहे हैं। अतः मुगल वापस लौट पड़े और उन्होंने ज़ोर से हमला किया, जिससे राजपूत झेल नहीं पाए। शत्रु सेना ने राणा प्रताप को चारों ओर से घेर लिया। ऐसी संकटपूर्ण स्थिति में प्रताप के कुछ स्वामी भक्त सैनिकों ने राणा के घोड़े की लगाम पकड़ उन्हें युद्ध क्षेत्र से बाहर कर दिया। इस समय बीदा झाला ने राणा प्रताप के मुकुट को अपने माथे पर रखकर मेवाड़ सेना का नेतृत्व किया, लेकिन अब उसकी हिम्मत टूट चुकी थी और वे युद्ध क्षेत्र से भाग निकले। उनमें बहुत से मारे गए। इस प्रकार हल्दी घाटी में अंत में राणा की हार हुई, परंतु मुगल इतने थक गए थे कि उन्होंने राणा और उसकी सेना का पीछा नहीं किया। गोगुंदा, जिसे राणा ने खाली कर दिया था, राजा मान सिंह ने दूसरे दिन उस पर अधिकार कर लिया, परंतु उससे आगे उन्हें कोई विशेष सफलता नहीं मिल सकी। अकबर ने मानसिंह को वापस बुला लिया। उसके पश्चात भी अकबर शहबाज खां, सैयद कासिम, सैयद राजू और सैयद हाशिम जैसे अनुभवी सरदारों को भेजकर मेवाड़ से युद्ध करता रहा, परंतु राणा प्रताप ने उसका आधिपत्य स्वीकार नहीं किया। इस दौरान महाराणा प्रताप उसके परिवार को पहाड़ों में रहते हुए अनेक कष्ट सहने पड़े, किंतु पंद्रह सौ पिचासी ईस्वी के बाद अकबर के उत्तर पश्चिमी सीमा की ओर ध्यान देने से राणा पर दबाव कम हो गया। प्रताप ने इस अवसर का लाभ उठाया और पंद्रह सौ सत्तानवे ईस्वी में अपनी मृत्यु से पहले चित्तौड़ और माडलगढ़ पर परगने को छोड़कर बाकी समस्त मेवाड़ पर पुनः अपना अधिकार स्थापित कर लिया। महाराणा प्रताप की मृत्यु के बाद भी उसके उत्तराधिकारी राणा अमर सिंह के विरुद्ध अकबर ने सेनाएँ भेजी, किंतु वह पूरे मेवाड़ को जीतकर उसे अपने राज्य में नहीं मिला सका। इस प्रकार मेवाड़ व अकबर का संघर्ष न केवल राजस्थान के इतिहास में बल्कि भारतवर्ष के इतिहास में एक गौरवपूर्ण स्थान रखता है। तो ये थी, ये था अकबर का विजय अभियान व साम्राज्य विस्तार। ये तो अभी कुछ ही भाग है, इसके आगे की चर्चा हम अगले वीडियो में करेंगे, जिसमें अकबर की उत्तर पश्चिमी सीमांत नीति और दक्षिण नीति की भी हम चर्चा करेंगे, वो हम अगले वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।